आपको पढ़ाया जाए, अगर मैं सच बताऊं, नोटिस कीजिएगा, अगर ऐसे ही आपको पढ़ाया जाए, ऐसा ही आपको नेटवर्क समझाया जाए, तो मुझे बताइए कौन सा ऐसा फ़ोन है जो आपसे बनेगा नहीं। बट बात तो ये है ना, आप वीडियो को पूरा देखेंगे नहीं। अगर आप वीडियो को देखेंगे तो समझ में आएगा, और अगर आपको इससे भी कहीं ऊपर सीखना है तो क्लास में आइए, हमें कॉल लगाइए और कॉल लगा के एडमिशन लीजिए। और उसके लिए प्रमाण चाहिए तो चार दिन का प्रमाण मैं देता हूं आपको। अगर चार दिन में आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिले हमारे यहाँ तो पूरी फीस लीजिए और घर चले जाइए। चार दिन में अगर अगर आपको चार दिन में अगर आपको हमारे यहाँ संतुष्टि ना मिले और अगर आप सेटिस्फैक्शन ना मिले, सेटिस्फाई ना हो आपने हमसे, आपसे या कहीं से भी, तो पूरी फीस लीजिए और घर चले जाइए। अब इससे बड़ी बात मैं क्या कहूँगा, बट इससे भी कहीं ऊपर अगर सीखना है तो क्लास आइए। दावा करता हूँ कि वो सर्किट को बताऊंगा जो आपको पूरे इंडिया में शायद ही कोई बताए।
वी डी डी और इसको भी टू पॉइंट एट।
सो ये दावा मैं एशिया टेलीकॉम से Devratn अग्रवाल इस वीडियो के अंदर कर रहा हूँ।
यही वोल्टेज जो यहां मिल रहे हैं वही वोल्टेज यहां मिलेंगे।
और सही बताऊं तो ये दोनों ही वोल्टेज आपस में कनेक्शन भी है, तो ये वोल्टेज यहाँ पे बीप भी मारेंगे, अगर यहाँ पे वोल्टेज नहीं आता है तो यहाँ से उठा के यहाँ पे आप जंपर मार सकते हैं। सो अगर मैं बात करूं, और इसके साथ एक लाइन और होगी जो यहाँ पर आपके सी पी यू को कनेक्ट होगी, जो एक तरह से सी पी यू को सिग्नल देगी, ठीक है, जी आर जी आर, और ये जी आर आपका सी पी यू से आना चाहिए क्योंकि ये डायरेक्ट लाइन गया हुआ है।
यहाँ पर आपको जी आर की स्विचिंग
अगर यहाँ पे जी आर नहीं आता है तो हमें सी पी यू को रिवॉल्व करना पड़ेगा। और हर बैंड की, हर बैंड, बैंड मतलब बजाने वाला बैंड नहीं, बैंड मतलब फ्रिक्वेंसी वाला बैंड।
या उसकी कम्युनिकेशन
तो टेलीकम्युनिकेशन के अंदर बैंड मतलब फ्रिक्वेंसी होती है।
क्योंकि इस वीडियो में हम सिम यूज कर
जैसे मैंने जो ज्ञान दिया है वो पेड कंटेंट है। बहुत सारे इंस्टीट्यूट ये कंटेंट इसलिए नहीं डालते, ये बोलते हैं कि आइए इंस्टीट्यूट में आइए, पैसे दीजिए फिर सीखे। मैं बोलता हूँ मेरे से फ्री में ले जाओ, क्योंकि इससे भी ज़्यादा मेरे पास नॉलेज और ज्ञान है जो आपको मैं क्लास में दूंगा। चलिए बात करेंगे।
और यहां पर
एक आई सी मैं डाल रहा हूँ, ये डाल रहा हूँ power I C, main power. So आप नोटिस कीजिए तीन आई सी बनाई मैंने।
नहीं है तो कहा सॉरी
लाइक और सब्सक्राइब कर लेना, और जो लोग लाइक नहीं कर रहे हैं और जो लोग हमसे सीख रहे हैं तो वो भी भैया एक बार लाइक कर दो यार, और अपने दिल को बड़ा दिखाओ थोड़ा सा। अब
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
so hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है Devratn Agrawal. दोस्तों आज का जो सब्जेक्ट है, आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही कमाल का है। यह है नेटवर्क सेक्शन के डी आर एक्स सेक्शन का। दोस्तों डी आर एक्स सेक्शन को बहुत सारे लोग कतराते हैं, डरते हैं पढ़ाने को, क्योंकि समझ से बाहर हो जाता है। डी आर एक्स सेक्शन का फुल फॉर्म होता है डाइवर्सिटी रिसीविंग, मतलब एक तरह से एक और एंटीना। हमारे फ़ोन में दोस्तों दो तरह के एंटीना होते हैं, जो प्राइमरी रिसीविंग होता है और डी आर एक्स रिसीविंग होता है, और दोनों ही हमारे तगड़े नेटवर्क को पूरा करने के लिए बनाए जाते हैं। सो डी आर एक्स भी एक रिसीविंग, एक रिसीवर होता है। ये आई सी पूरी की पूरी तरीके से एक रिसीवर होती है जो आपको रिसीविंग करके सिग्नल को आपके मेन ट्रांस रिसीवर को, जो कि आपका डब्ल्यू टी आर होता है, उसको सेंड करती है। सो आइए बात करेंगे हम इस डी आर एक्स आई सी की। और आज पहली बार इस पहली बार इस यूट्यूब की हिस्ट्री में डी आर एक्स को जिस तरह से मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, मुझे नहीं लगता है कि किसी ने एक्सप्लेन किया होगा। मेरे बाद कोई वीडियो आ जाए कोई बहुत अलग बात है। सो दोस्तों ये आईसी आपको, अगर आपने इस वीडियो को स्किप किया, अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो नेटवर्क बनाने में हो सकता है ज़िंदगी भर प्रॉब्लम आए, क्योंकि आप डब्ल्यू टी आर बदल चुके हैं, आप वोल्टेज आप वोल्टेज पे काम कर चुके हैं, आप पी एफ ओ पे काम कर चुके हैं, सी पी यू रिवॉल्व कर चुके हैं, हर एक चीज़ कर चुके हैं। R F F E data की बात करें या किसी भी बात करें, आप सब कुछ चेक कर चुके हैं, आप सब कुछ चेक कर चुके हैं, फिर भी आपका नेटवर्क नहीं आए तो आपको D R x I C पर ज़रूर काम करना है। और इस आईसी पर आपको क्या चेक करना है तो ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। इसके साथ मैं आपको बैंड के बारे में बताने वाला हूँ कि बेसिकली फिल्टर बैंड किस तरह से काम करते हैं। अगर वो बैंड एक सिंगल बैंड हो, जैसे सिंगल फिल्टर हो, या एक डुप्लेक्स या डुप्लेक्स फिल्टर हो, या एक S P D T filter हो, तो हम तीनों की बात करेंगे जो स्विचिंग जैसे स्विचर जैसे काम करते हैं। सो किस तरह से ये काम करते हैं, सो आइए समझेंगे इस पूरे वीडियो में, इसलिए इसको स्किप मत कीजिए, पूरा देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि ये आपको आपके इंस्टीट्यूट में भी नहीं पढ़ाया गया हो। सो ये वीडियो मैं इसलिए लेके आया हूं तो कि जितने भी स्टूडेंट इसको देख रहे हैं इससे फ़ायदा उठाएं और अपनी नॉलेज को बढ़ाएं। और दोस्तों अगर आपको ऐसे कुछ ज्ञान देना है तो हमारे इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करें और एशिया टेलीकॉम में और लाइव वीडियो देखें। फेसबुक में जाइए, एशिया टेलीकॉम सर्च कीजिए, वहाँ पे आप डेली लाइव हमारा देखिए और रात का लाइव जरूर देखिएगा आठ बजे से बारह बजे के बीच में। और ये आज हमारी आज की जो आज मैं वीडियो डाला हूँ तो आज भी मेरा स्टूडेंट का रात का लाइव देखिएगा ग्यारह बजे आठ बजे से ग्यारह बजे के बीच में, क्योंकि अभी ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ रात के ग्यारह बारह, ये जो क्योंकि ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ रात के बारह बजे के बाद का बना रहा हूँ। तो जाइए इस वीडियो को देखिए और हमारे स्टूडेंट के जोश देखिए कि क्या वाकई में एशिया टेलीकॉम बेस्ट लेवल पे सिखा रहा है कि नहीं सिखा रहा है। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों D R x I C क्या होता है, मैं नोटिस कीजिएगा इस आईसी के बारे में बताने को तो बहुत कुछ है, पर मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन बताऊंगा, उसकी पूरी डाटा शीट उठाऊंगा। ये Redmi nine A का सेट है, आप नोटिस कीजिए ये आपका Redmi nine A का MediaTek का डब्ल्यू टी आर है। हालांकि मैं डब्ल्यू टी आर कह रहा हूँ, पर ये आ, ये इसका ट्रांससीवर है। अब डब्ल्यू टी आर एक कॉमन शब्द हो गया है, हर एक को डब्ल्यू टी आर कहना, पर मुझे पता है इसका टेक्निकल नाम क्या है, पर मैं इस वीडियो में नहीं लूंगा क्योंकि ये मैं क्लास का कंटेंट है, पर अभी मैं फिलहाल इसको डब्ल्यू टी आर बता रहा हूँ। और दोस्तों ये होती है D R X I C, ध्यान दीजिएगा, जिसमें कुछ लैग होते हैं और इसके साथ ये जो एंटीना दिखाई दे रहा है, सो ये D R S I C के साथ कनेक्ट होता है और ये इस इस आईसी को, इस एंटीना को डी आर एक्स एंटीना कहते हैं। तो आप हर जगह काम कर लेते हैं, पर आप इस एंटीना को इग्नोर कर चुके हैं। क्यों? क्योंकि नॉलेज नहीं है। तो क्यों? तो आपको नॉलेज देते हैं चलो इस वीडियो से, और इसलिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना मेरे भाई, क्योंकि ये इस तरह का कंटेंट डालने से लोग कतराते हैं या बनता ही नहीं है या नॉलेज ही नहीं है। तो इसलिए लाइक और सब्सक्राइब कर लेना। और जो लोग लाइक नहीं कर रहे हैं और जो लोग हमसे सीख रहे हैं तो वो भी भैया एक बार लाइक कर दो यार, और अपने दिल को बड़ा दिखाओ थोड़ा सा। अब यहाँ पे बात करते हैं, इस आईसी को थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। सर्किट में एक्सप्लेन करूँ ना तो आपको शायरी समझ में आए, इसलिए मैं इसको अलग से सर्किट बना रहा हूँ। सो मैं इसको भी एक्सप्लेन करूंगा एक बार, पर मैं आपको एक बार ये दिखा देना चाहता हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि अगर एक बार मैंने इसमें एक्सप्लेन कर दिया, जैसे कि मैं अपने स्टूडेंट को अपनी क्लास में एक्सप्लेन करता हूँ, सो मुझे पूरा यकीन है कि एक बार में आपको समझ में आएगा और इस बात का मैं दावा करता हूँ। सो आइए दोस्तों समझते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ आईसी डिज़ाइन की है। सो यहाँ पर मैं अगर उन आईसीओ के नाम लिखूँ तो दोस्तों यहाँ पर पहली जो आईसी है ये है डीआरएक्स आईसी जिसकी हम बात करेंगे। दूसरी आईसी है यहाँ पर डब्ल्यूटीआर आईसी, तीसरी आईसी है मतलब यहाँ पर भी एक डब्ल्यूटीआर मैंने बनाया, और यहाँ पर एक आईसी मैं डाल रहा हूँ, ये डाल रहा हूँ power I C, main power. So आप नोटिस कीजिए तीन आईसी बनाई मैंने, हाँ सॉरी दो तीन आईसी बनाई है, यस, एक डीआरएक्स, एक डब्ल्यूटीआर जो इसकी कम्युनिकेशन लाइन की आईसी है, और एक पावर जिससे ये वोल्टेज लेगा, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे यहाँ पर लाइनों की, तो दोस्तों डीआरएक्स आईसी में बेसिकली कितने लैग्स होते हैं, तो आइए बात करते हैं। तो आपको चार लैग आपको यहाँ देखने को मिलेंगे नोज कट पॉइंट के बाद, तीन लैग आपको यहाँ, फिर चार लैग आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, और फिर तीन लैग आपको यहाँ। तो इस तरह से इसकी लैग को यहाँ पर बांटा गया है। अब मैं इसके नंबर डाल देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, और जो पंद्रह नंबर होता है दोस्तों वो बीच में ग्राउंड होता है। सो ये कैसे मैंने डाला, अगर ये सीखना है तो क्लासेस ज्वाइन करो ना यार, यही तो होता है ना, यूट्यूब से ऑनलाइन से आप सिर्फ देख सकते हो, आप बहुत हज़ारों सवाल नहीं कर सकते, पर सामने बैठने के बाद आप देख सकते हो, हज़ारों सवाल कर सकते हो, और आप अपने टीचर के साथ बैठकर उस फ़ोन पे काम कर सकते हो, जिससे आपका जो जोश, आपका जो बेसिकली नॉलेज है वो एकदम से बढ़ेगा, और जो आप जो है वो फर्श से अर्श पर जाएंगे, सच बताएं। और यही सारे अभी मार्केट में बच्चे कर रहे हैं, पर आप गलती क्या कर रहे हैं, आप घर पे बैठ के आप बाहर निकल ही नहीं रहे हैं। चलिए दोस्तों, चलो मैं ये सब बातें ना करके चलता हूँ सर्किट में। इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने जो ज्ञान दिया, इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने जो ज्ञान दिया है वो पेड कंटेंट है। बहुत सारे इंस्टीट्यूट ये कंटेंट इसलिए नहीं डालते, ये बोलते हैं कि आइए इंस्टीट्यूट में आइए, पैसे दीजिए फिर सीखे। मैं बोलता हूँ मेरे से फ्री में ले जाओ, क्योंकि इससे भी ज़्यादा मेरे पास नॉलेज और ज्ञान है जो आपको मैं क्लास में दूंगा। चलिए बात करेंगे अब ये डीआरएस आईसी में दोस्तों। अभी इस आईसी को पूरा करने के लिए सबसे पहले मैं आपको कुछ एक और इंपॉर्टेंट बात बताता हूं। जैसे मेरा एक हमेशा से एक उदाहरण के तौर पे मेरा एक फंडा रहा है कि किसी भी आईसी को अपने तरीके से बताओ, सरल तरीके से। तो दोस्तों हमें क्या पहुंचाना है, चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो हमें बेसिकली चार चीज़ें पहुंचानी है। हमें बेसिकली तीन टाइप के हमें नेटवर्क या हम बात करें सप्लाई, जो डीआरएक्स क्या हो गया, डाइवर्सिटी रिसीविंग, मतलब एक ऐसा आईसी जो रिसीव कर रहा है ना, और रिसीव करके किसको दे रहा है, ट्रांसमिट आईसी को, ट्रांससीवर, और वो कौन है, डब्ल्यूटीआर। सो आपके डब्ल्यूटीआर को कौन कौन सी आईसी मिल रही है, तो ध्यान देना, तो आपके डब्ल्यूटीआर को मिल रही है दो हाई बैंड, आपके डब्ल्यूटीआर को मिल रही है तीन मिड बैंड, आपके डब्ल्यूटीआर को मिल रही है तीन लोअर बैंड।
और हर बैंड की, हर बैंड, बैंड मतलब बजाने वाला बैंड नहीं, बैंड मतलब फ्रिक्वेंसी वाला बैंड। तो टेलीकम्युनिकेशन के अंदर बैंड मतलब फ्रिक्वेंसी होती है। जैसे हम सिम यूज करते हैं तो जगह जगह पर नेटवर्क अपने बैंड को स्विच करके ही आपके सेट में प्रॉपर तरीके से आपको नेटवर्क प्रदान कराता है। सो ये होता है बैंड। सो हाई बैंड, जैसे फॉर एग्जांपल हाई बैंड में कौन सा बैंड आपको मिलेगा। सो अगर मैं हाई बैंड की बात करूंगा दोस्तों, तो हाई बैंड में आपको जो बैंड मिलने वाला है, जो आप देखेंगे देखेंगे तो एक आपको मिलेगा यहाँ पर बी फोर्टी वन, एक आपको यहाँ मिलेगा बी थर्टी एट, एक आपको मिलेगा बी फोर्टी, एक आपको यहाँ पर मिलेगा ऊपर वाला जो दोस्तों मिलेगा बी फोर्टी, एक मिलेगा बी फोर्टी वन और एक मिलेगा बी सेवन। तो इस तरीके से आपको बैंड मिलेंगे। जब भी, भी आप इस बैंडों की बात करेंगे तो ये हायर बैंड है, तो ये हाई बैंड होंगे, वैसे ही आपके लो बैंड होंगे। तो आपके जो लो बैंड होंगे दोस्तों उसको भी मैं कुछ अलग कलर से डालने की कोशिश करता हूँ। सो लो बैंड जो होंगे आपके, वो एक आपको देखने को मिलेगा बी थर्टी नाइन, एक आपको मिलेगा बी थ्री, एक आपको मिलेगा बी वन। और अगर मैं ऑल लो, ये मिड बैंड है आपके, और जो लोअर बैंड पे अगर मैं बात करूंगा तो दोस्तों, और अगर मैं लोअर बैंड पे अगर बात करूंगा तो लोअर बैंड में भी दोस्तों मुझे कुछ बैंड देखने को मिल रहे हैं, जैसे बी ट्वेंटी, बी एट और बी फाइव। तो आप नोटिस करो इतने सारे बैंडों तो इतने सारे बैंडों को पहुंचाना है, मतलब ये एक कुरियर कंपनी है, डी आर एक्स एक एक कुरियर कंपनी है जिसको दिल्ली से Jabalpur तक कुरियर पहुंचाना है। ये आपका Jabalpur है और डी आर एक्स दिल्ली है। तो भैया इतने सारे पैकेट उसको पहुंचाने हैं, अब वो पैकेट वो अलग अलग फिल्टर करके कैसे पहुंचाएगा, आइए यही समझते हैं। तो चलिए, तो हम इतने सारे बैंडों को पहुंचाएंगे, आप जरा ध्यान दीजिएगा। तो अब यहां पर आते हैं, तो कौन सा आपका लाइन, कौन सा सर्किट इस बैंड को पहुंचा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों यहां पर, तो सबसे पहली अगर हम बात करें तो नंबर वन के साथ एक बैंड जा रहा है जिसके साथ एक सिंगल फिल्टर लगा है जो खाली इन आउट कर रहा है। और उसके बाद में तो नंबर वन पे जो बैंड जा रहा है वो जा रहा है बी ट्वेंटी। आप यहाँ पर इस आईसी में पढ़ सकते हैं, सर्किट को खोल के पढ़ सकते हैं। मैं इसको सर्किट को भी एक बार खोल के दिखाऊंगा। बी ट्वेंटी, सो यहाँ पर इन आउट हो रहा है और यहाँ पर आपको बी ट्वेंटी मिल रहा है, जो कि बी ट्वेंटी एक आपका लोअर बैंड है। नंबर टू पर भी एक सिंगल एक सिंगल फिल्टर आईसी लगी हुई है जो सिर्फ इन आउट का काम कर रहा है, इन आउट का काम कर रहा है और एक ग्राउंड है उसके साथ। तो यहाँ पर जो आपको बैंड मिलेगा वो बैंड मिलेगा आपको बी फाइव। सो यहाँ पर बी फाइव, और ये जो बी फाइव है यहाँ पर मैं लोअर बैंड बना रहा हूँ दोस्तों एल बी। आप ध्यान दीजिए दो बैंड मिल गए। चलिए अब यहाँ पर जाते हैं। सो देखिए, सो बी ट्वेंटी ये मिल गया और बी फाइव ये मिल गया। नोटिस करो बी ट्वेंटी मिला पिन नंबर वन से, बी फाइव मिला पिन नंबर दो से। सो, आप ध्यान देना ये डायरेक्ट नहीं मिल रहे हैं, कंटिन्यूटी नहीं आएगी क्योंकि डुप्लेक्स एक सिंगल फिल्टर लगा हुआ है, एक सिंगल इन आउट एक फिल्टर लगा हुआ है जो फिल्ट्रेशन कर रहा है और अनवांटेड फ्रीक्वेंसी को ग्राउंड कर रहा है, इसलिए उसमें एक ग्राउंड भी है, ठीक है। अब मैं बात करूंगा इसके बाद तीसरे नंबर पे आपको कौन सा एक बैंड मिलेगा, तो दोस्तों तीसरे नंबर पे आपको एक मिड बैंड देखने को मिलेगा, जिसमें भी आपका इन हो रहा है और आउट हो रहा है। अच्छा, यहाँ पर जितने भी एरो दिए हुए हैं वो सब गलत दिए हुए हैं। एक्चुअल में एरो अपने हिसाब से, हमें नॉलेज के हिसाब से यहाँ पर सही करने हैं। सो, यहाँ पर अगर हम तीसरे नंबर की बात करेंगे तो बैंड यहाँ पर जो पास हो रहा है वो बैंड थर्टी नाइन। सो देखो, एक बैंड ट्वेंटी, एक बैंड आपका फाइव और एक बैंड थर्टी नाइन। और जो बैंड थर्टी नाइन है दोस्तों, ये एक मिड बैंड है। सो, चलिए आइए बैंड थर्टी नाइन देखते हैं कहाँ पर है। सो नोटिस करो, ये मिड बैंड है, ये तीसरे नंबर पे आपको मिल रहा है। सो, अगर ये नहीं मिला तो मिड बैंड के जो भी कनेक्शन है वो टूट जाएंगे। और ये बैंड अगर आपके जो हमारा जो नेटवर्क है, अगर इससे हमारा नेटवर्क स्विच करता है तो उस टाइम पे हमारा नेटवर्क नहीं आएगा और हमारा सेट नो सर्विस पे जा सकता है। इन केस अगर किसी क्षेत्र में हमको ये बैंड रिसीव होता है तो उस टाइम पे हमें हो सकता है नो सर्विस आए। सो, अगर हम बात करेंगे दोस्तों, अब इसकी इस आईसी को ऑन करने के लिए कौन सी सप्लाई की जरूरत है, तो इस आईसी को ऑन करने के लिए यहाँ पे जो सप्लाई की जरूरत है वो चार नंबर की सप्लाई है, जहां पर V D D two point eight voltage एक कैपेसिटर के थ्रू आ रहे हैं। मतलब अगर हमें ये चेक करना है कि क्या इस आईसी को ये वोल्टेज पहुंच रहे हैं, सो आपको ये जरूर चेक करना है ऑन करके सिम लगाकर कि आपके चार नंबर पे एक टू पॉइंट एट वोल्टेज बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं। और ये आपको जनरली एल डी ओ सप्लाई से मिलेगा, जो किसी भी एल लाइन से है। फॉर एग्जाम्पल मैंने कुछ मोबाइलों में देखा है ये एल अठारह की लाइन से मिलकर बनता है, जो कि पावर आईसी से बनता है। अब दोस्तों अब बाद में अब इसके बाद में और आगे की बातें करते हैं। तो दोस्तों इसके बाद ना कुछ लाइन आपकी सीपीयू के साथ जाती है, जैसे पाँच छः सात, तो ये सीपीयू के साथ, ये सीपीयू के साथ, ये सीपीयू के साथ। तो ये क्यों जाएंगी? क्योंकि ये आईसी क्योंकि सीपीयू आईसी को स्विच करना चाहेगा। तो यहाँ पर ये स्विचिंग की लाइन है, स्विचिंग थ्री, स्विचिंग टू और स्विचिंग वन। सो आप नोटिस करो, अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं, आप नोटिस करो, अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं तो आप यहाँ पर देखिएगा, तो यहाँ पर आप नोटिस कीजिएगा, यहाँ पर देखिए, तो ये एक पाँच छः सात और यहाँ पे आप देखिए स्विचिंग की लाइन है, तो ये सीपीयू में जा रहा है। अब आपको चेक क्या करना है, अब आपको चेक ये करना है कि आपको ये आईसी निकालनी है और यहाँ पर आपको जीआर चेक करना है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको जीआर, जीआर, जीआर और ये जीआर आपका सीपीयू से आना चाहिए, क्योंकि ये डायरेक्ट लाइन गया हुआ है। अगर यहाँ पे जीआर नहीं आता है तो हमें सीपीयू को रिवॉल्व करना पड़ेगा, या उसकी कम्युनिकेशन या उसकी जो मिड लाइन है वो चेक करनी पड़ेगी, कहीं वो गिरने की वजह से ब्रेक तो नहीं हो गई है। सो माइक्रो जंपर करना पड़ेगा। सो दोस्तों अब मैं बात करता हूँ आठ नंबर की लाइन। आठ नंबर की लाइन के लिए अगर मैं बात करूँ यहाँ पर और थोड़ा सा यहाँ आपको दिखाऊं तो आठ नंबर की लाइन दो तरीके से दिखाई गई है, एक या तो कई फोन में एनसी और एक कई फोन में बात करेंगे तो ग्राउंड। सो या तो एनसी या ग्राउंड। अब बात करेंगे नौ नंबर की लाइन। तो दोस्तों नौ नंबर की लाइन पर आपको सबसे पहले जो मिल रहा है वो यहाँ पर हाई बैंड आपको देखने को मिलेगा।
सो नौ नंबर पे दोस्तों किस तरह से हाई बैंड यहाँ पर गया है, आइए हम बात करते हैं। सो नौ नंबर पे अगर हम बात करेंगे, हाँ सो दोस्तों नौ नंबर की लाइन पे बात करेंगे तो यहाँ पर भी आपको मिड बैंड देखने को मिलेगा, पर यहाँ पर सिंगल फिल्टर नहीं लगा, यहाँ पर डुप्लेक्स फिल्टर लगा है, जिसको डुप्लेक्स फिल्टर कहा जाता है। नोटिस करो ये सिंगल फिल्टर है, इन आउट इन आउट, पर यहाँ पर डुप्लेक्स फिल्टर लगा है। तो इस बैंड के साथ अगर मैं बात करूं, इस तरह से सप्लाई जा रही है, ये देखिए इस तरह से सप्लाई जा रही है, ये देखो ऐसा डब्बा जहां पर एक सप्लाई जा रही है आपकी बैंड वन और एक जा रही है बैंड थ्री, और ये जो मिड बैंड है, अब ये डुप्लेक्स फिल्टर क्या करता है, एक एक इन लेता है और उसको डिवाइड कर देता है दो आउट में। तो मतलब ये क्या करेगा, दोनों बैंडों को डिवाइड कर देगा। किस तरीके से, एक इधर और एक इधर। तो एक यहां पे कर देगा बैंड वन और एक बैंड थ्री, जो कि आपके मिड बैंड होंगे। तो ये इसको कहते हैं डुप्लेक्स फिल्टर। सो दोस्तों ये डुप्लेक्स फिल्टर भी हमें चेक कब करना पड़ता है इसमें, क्योंकि किसी भी फिल्टर में आप देखिए वोल्टेज नहीं जा रहा है, इन फिल्टरों में जा रही है फ्रिक्वेंसी। तो ज़्यादातर वाटर डैमेज के सेटों में यहाँ पे पानी जम जाने की वजह से या आ, गलत तरीके से पतरा निकालना जो सील्ड होती है उस वजह से ये जो फिल्टर होते हैं ये टूट जाते हैं, या किसी टेक्नीशियन ने इस पर काम किया हो या गलत तरीके से लगा दिया हो, कुछ भी हो सकता है दोस्तों। अगर मैं बात करूं अब दस नंबर की सप्लाई, तो दस नंबर की सप्लाई पे यहां पर हाई बैंड निकल रहा है और नोटिस कीजिएगा अब यहां पर लगी है एक बैंड, एक ऐसी आईसी जिसको S P D T I C कहा जाता है। सो S P D T, अब एस पी डी टी क्या होता है, तो ये आईसी एक स्विचर जैसे काम करती है। सो मैं आपको दिखाता हूं बैंड टेन और बैंड इलेवन। सो बैंड टेन पर अब अगर हम नोटिस करेंगे तो ये जो फ्रिक्वेंसी निकल रहा है ये निकल रहा है, आप नोटिस कीजिए एक बी थर्टी एट, एक बी फोर्टी वन और बैंड इलेवन पे जो निकल रहा है और बी सेवन। तो ये तीन दोनों ये तीनों जो फ्रिक्वेंसी है ये हाई बैंड की फ्रिक्वेंसी है। अब हमें क्या करना है, इन तीनों को जोड़ना है। तो इसके लिए हम एक बॉन्डिंग, एक ऐसी आईसी लगाएंगे जो स्विचर जैसी काम करेगी और तीनों तीनों बैंड को एक साथ जोड़कर आपके W T R I C तक पहुंचाएगी। सो देखिए हम यहाँ पे एक स्विचर लगाएंगे, ये देखिए इस तरह का, और इस स्विचर में इन दोनों बैंडों को इन कराएंगे। तो यहां पर भी इन हो गया, यहां पर भी इन हो गया। अब आप नोटिस कीजिए यहां पर दोनों बैंड इन हो गए। अब यहां पर हम इसको, क्योंकि ये एक स्विचर हो गया है तो इसको भी हम यहां पर एक इनपुट वोल्टेज देंगे और यहां पर भी इस आईसी को एक वोल्टेज मिलेगा वी डी डी और इसको भी टू पॉइंट एट। यही वोल्टेज जो यहां मिल रहे हैं वही वोल्टेज यहां मिलेंगे। और सही बताऊं तो ये दोनों ही वोल्टेज आपस में कनेक्शन भी है। तो ये वोल्टेज यहां पे बीप भी मारेंगे, अगर यहां पे वोल्टेज नहीं आता है तो यहां से उठा के यहां पे आप जंपर मार सकते हैं। सो अगर मैं बात करूं और इसके साथ एक लाइन और होगी जो यहां पर आपके सीपीयू को कनेक्ट होगी, जो एक तरह से सीपीयू को सिग्नल देगी, ठीक है, कि स्विचिंग जैसा काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और जब जाके यहां पर आउटपुट निकलेगा और आउटपुट में आप देखो, अब आप नोटिस करना, दो इनपुट हो गए तो एक आउटपुट हुआ और ये आउटपुट निकलेगा बी सेवन बी थर्टी एट और बी फोर्टी वन, और ये आपका पहुंचेगा high band D R X में। मतलब आप आप देखा तो आपने देखा सिंगल फिल्टर, आपने देखा डुअल फिल्टर, डुप्लेक्स, इसको हम डुप्लेक्स फिल्टर कहते हैं। तो बेसिकली, और इसको हम स्विचर कह सकते हैं, इसको हम स्विचर। तो आप देखिए किस तरीके से स्विचिंग करती हैं यहाँ पर फ्रिक्वेंसियां। पर दोस्तों ये आपको बैंड, ये जो आपकी स्विचिंग बैंड है इस पर ध्यान देना है, क्योंकि हाँ वोल्टेज भी आते हैं। ये जो बैंड है इस पर अगर वोल्टेज नहीं आए तो भी ये बैंड काम नहीं करेगा। आप देखिए कि दो बैंडों को ज्वाइंट करके एक सिंगल बैंड दे रहा है, सारी फ्रिक्वेंसी को क्लब कर रहा है, क्लब करके एक डब्ल्यू टी आर आई सी को दे रहा है। सो नोटिस कीजिएगा यहां पर, ये देखिए ये हाई बैंड, तो देखिए यहां पर थर्टी एट, फोर्टी वन, सेवन, तब जाके, क्योंकि वो स्विचर से पहुंचा हुआ है और जो इसके दस और ग्यारह नंबर की पिन से पहुंच रहा है। अब बात करते हैं हाई बैंड बी फोर्टी एक और है यहाँ पर। तो चलिए देखते हैं अब यहाँ पर क्या बचा हुआ है। अब ट्वेल्व नंबर की लाइन बची हुई है और दोस्तों ट्वेल्व नंबर से अगर मैं बात करूं आपको एक सिंगल फिल्टर यहां से जा रहा है। देखिए मैं यहां पर दिखाना चाहता हूं जो ट्वेल्व नंबर पे, तो ट्वेल्व नंबर पे, तो दोस्तों ट्वेल्व नंबर पे अगर मैं बात करूं, ट्वेल्व नंबर पे इस तरह से एक सिंगल फिल्टर आईसी लगी हुई है जो केबल इन आउट कर रही है और यहां से जा रहा है आपका बैंड फोर्टी, और बैंड फोर्टी भी एक हायर बैंड है, तो यहां पर इसको एक हायर बैंड भी मिल जाता है। सो यहां पर हम लिख सकते हैं बैंड फोर्टी एच बी जो एक डी आर एक्स मतलब और जा रही है डब्ल्यू टी आर को। सो यहां पर आप देखिए ये भी हो गया। तो यहां पर हम बात करेंगे बी फोर्टी, ये हमें मिल गया इसके बारह नंबर की पिन से। सो आप देखिए हमें सारी पिनों से यहाँ पे मिल गया, इन दोनों की पिनों को भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है, डाल दूंगा। सो यहाँ पे बी वन बी थ्री नौ नंबर की पिन है। अब आप नोटिस कीजिएगा कि अब तेरह नंबर की पिन दोस्तों क्या काम कर रही है। सो देखिए आपने जो यहाँ पर देखिए आपने जो यहाँ पर इस इसमें आपने यहाँ पर जो देख रहे होंगे इस आईसी के साथ ये जो एंटीना देख रहे हैं ना आप, तो ये एंटीना कनेक्ट है इस तेरह नंबर से। तो अगर मैं बात करूं यहां पर तेरह नंबर से यहां पर डाला गया है डी आर एक्स एंटीना। तो आपको ये एंटीना की लाइन भी चेक करनी है कि ये कनेक्टेड है कि नहीं है, इसके लाइन के बीच में कॉइलें हो सकती हैं, कैपेसिटर्स हो सकते हैं, तो आपको देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब मैं बात करूंगा एक लास्ट पिन, जो लास्ट पिन बची हुई है दोस्तों, क्योंकि हमारा एक ही एक ही सर्किट बचा हुआ है। नोटिस कीजिएगा क्योंकि हमारा बैंड थ्री और बैंड थ्री और वन हमारा जो लाइन से गया है वो नौ नंबर की आईसी से गया है, नौ नंबर की लाइन से गया है। सो अब हमारा बैंड बचा है बैंड एट। सो नोटिस कीजिए बैंड एट हमारा चौदह नंबर की पिन से जा रहा होगा, ऑब्वियस है। सो अब हम यहाँ पे बात करेंगे जो बैंड एट है अब वो हमारा चौदह नंबर की पिन से, यस। सो यहाँ पर हम बात करेंगे, यहाँ पर भी एक फिल्टर आईसी लगी है इन आउट, और ये फिल्टर आईसी यहाँ पर निकलकर इस बैंड में पहुंच रही है, और जहां पर मैं लिख सकता हूं बैंड एट, और ये बैंड है आपका लोअर बैंड।
सो, दोस्तों इस तरीके से ये आईसी यहाँ पे काम कर रही है। अगर ऐसे ही आपको पढ़ाया जाए, अगर मैं सच बताऊं, नोटिस कीजिएगा, अगर ऐसे ही आपको पढ़ाया जाए, ऐसा ही आपको नेटवर्क समझाया जाए, तो मुझे बताइए कौन सा ऐसा फ़ोन है जो आपसे बनेगा नहीं। बट बात तो ये है ना, आप वीडियो को पूरा देखेंगे नहीं। अगर आप वीडियो को देखेंगे तो समझ में आएगा। और अगर आपको इससे भी कहीं ऊपर सीखना है तो क्लास में आइए, हमें कॉल लगाइए और कॉल लगा के एडमिशन लीजिए। और उसके लिए प्रमाण चाहिए तो चार दिन का प्रमाण मैं देता हूं आपको। अगर चार दिन में आपको सेटिस्फैक्शन नहीं मिले हमारे यहाँ तो पूरी फीस लीजिए और घर चले जाइए। चार दिन में अगर अगर आपको चार दिन में अगर आपको हमारे यहाँ संतुष्टि ना मिले और अगर आप सेटिस्फैक्शन ना मिले, सेटिस्फाई ना हो आपने हमसे, आपसे या कहीं से भी, तो पूरी फीस लीजिए और घर चले जाइए। अब इससे बड़ी बात मैं क्या कहूँगा, बट इससे भी कहीं ऊपर अगर सीखना है तो क्लास आइए। दावा करता हूँ कि वो सर्किट को बताऊंगा जो आपको पूरी इंडिया में शायद ही कोई बताए। सो ये दावा मैं asiatelecom से Devratn Agrawal इस यूट्यूब चैनल से कर रहा हूँ। सो दोस्तों कैसा लगा ये D R X circuit? D R X circuit के बारे में मैंने खोल के बताया है। अब आप जैसा कि सर्किट मैंने बताया है वैसा ही आप सर्किट स्कीमेटिक में जाइए और उसको सर्च कीजिए। आप मुझे कमेंट कीजिए कि सर एक बार इसको सर्किट डायग्राम में भी बता दो, क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो गया है। तो मैं एक नया वीडियो इसके बाद बनाऊंगा कि इसी आईसी को अभी मैंने बनाया है तो इसका मैं पार्ट टू लेके आऊंगा, जिसमें मैं यही आईसी को स्कीमेटिक में एक्सप्लेन कर दूंगा। सो, देखने के लिए thank you very much, D R X को समझने के लिए thank you very much, और आपका दिन शुभ हो। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much, और हमारे लाइव को जरूर देखिए फेसबुक में जाकर। Thank you.
से थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये। जी। तो अभी आप इसका सी पी यू निकालने वाले हैं।
सबसे number one institute. Thank you दोस्तों।